यारो मसीह वक्त की थी जिनकी इंतज़ार, राह तकते तकते जिनकी करोड़ों ही मर गए, करोड़ों ही मर गए।
Ludhiana वो शहर है जिसमें मौरख़ा 23 मार्च सन अठारह सौ नवासी ईस्वी को अल्लाह ताला के इज़्न से सिलसिला आलिया अहमदिया की दाग बेल पड़ी। सन 1880 ईस्वी का ज़माना वो ज़माना था जब इस्लाम पर चारों तरफ से मजहबी हमले हो रहे थे और मुसलमानों की कसमपुरसी की ये हालत थी कि वो उन हमलों की जद में आ रहे थे। उस वक्त इस्लाम की इस नाजुक हालत पर अगर कोई हकीकत में फ़िक्रमंद था और इस्लाम का दिफा करना चाहता था तो वो हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी अलैहिस्सलाम थे। आप अलैहिस्सलाम ने इस्लाम की दिफा और उसकी खूबसूरत तालीम से दुनिया को रोशनास कराने के लिए किताब बराहीन अहमदिया तसनीफ़ फ़रमाई। बराहीन अहमदिया की इशाअत ने यूँ तो मुल्क भर में एक तहलका मचा दिया था, मगर शहर लुधियाना को ये खुसूसियत हासिल थी कि यहाँ हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के अकीदतमंदों की एक जमात कायम हो गई थी। ये जमात हज़ार जान से चाहती थी कि हज़रत अक़दस अलैहिस्सलाम उनके यहाँ लुधियाना तशरीफ़ लाएँ और इस गर्ज़ से उनकी तरफ से बार बार दरख्वास्तें भी हुज़ूर अलैहिस्सलाम की खिदमत में पहुँची और हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने उसे अज़राह शफ़क़त मंजूर फरमाते हुए वादा भी कर लिया। गर्ज़ बराहीन अहमदिया का असर रफ्ता रफ्ता बढ़ना शुरू हुआ और बाज़ लोगों ने आपकी खिदमत में दरख्वास्त की कि आप बैत लें, लेकिन आपने बैत लेने से हमेशा इनकार किया और यही जवाब दिया कि हमारे सब काम खुदा ताला के हाथ में हैं। हत्ता कि सन 1888 ईस्वी का दिसंबर आ गया, जबकि आपको इल्हाम के ज़रिए लोगों से बैत लेने का हुक्म दिया गया। हज़रत अक़दस की तबीयत इस बात से कराहत करती थी कि हर किस्म के रतब याबिस लोग इस सिलसिला बैत में दाखिल हो जाएं। और दिल ये चाहता था कि इस मुबारक सिलसिला में वही मुबारक लोग दाखिल हों जिनकी फितरत में वफ़ादारी का मादा है और कच्चे नहीं हैं। चुनाचे यकम दिसंबर सन 1888 ईस्वी को आपने तबलीग के नाम से इश्तिहार में बैत का ऐलान आम करते हुए फरमाया, मुझे हुक्म दिया गया है कि जो लोग हक के तालिब हैं, वो सच्चा ईमान और सच्ची ईमानी पाकीज़गी और मोहब्बत मौला का राह सीखने के लिए और गंदी ज़ीस्त और काहिलाना और गद्दाराना ज़िंदगी के छोड़ने के लिए मुझसे बैत करें। और फिर मोरखा 12 जनवरी सन अट्ठारह सौ नवासी ईस्वी को तकमील तबलीग का इश्तिहार तहरीर फरमाया और इसमें दस शराइत बैत तजवीज़ फरमाई और मुसलमानों में से बैत करने का इरादा रखने वाले अफराद से इस्तिखारा करने की तलकीन फरमाई। इस इश्तिहार के बाद हज़रत अकदस कादियान से लुधियाना तशरीफ़ ले गए और हज़रत सूफ़ी अहमद जान साहिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के मकान वाक़ मोहल्ला जदीद में फ़रूकश हुए। और यही से ही चार मार्च सन अट्ठारह सौ नवासी ईस्वी को बैत की अगराज़ व मकासद पर मुश्तमिल एक और इश्तिहार शाया फरमाया। इस इश्तिहार में आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ये सिलसिला बैत महज़ बमुराद फराहमी ताइफ़ा मुत्तकीन यानी तकवा शियार लोगों की जमात के जमा करने के लिए है, ता ऐसे मुत्तकियों का एक भारी गिरोह दुनिया पर अपना नेक असर डाले और उनका इत्तेफाक इस्लाम के लिए बरकत व अज़मत व नताइज खैर का मूजिब हो और वो बबरकत कलमा वाहिदा पर मुत्तफ़िक होने के इस्लाम की पाक व मुक़द्दस खिदमात में जल्द काम आ सकें। वो ऐसे कौम के हमदर्द हों कि गरीबों की पनाह हो जाएं, यतीमों के लिए बतौर बापों के बन जाएं और इस्लामी कामों के अंजाम देने के लिए आशिक ज़ार की तरह फ़िदा होने को तैयार हों और तमाम तर कोशिश इस बात के लिए करें कि उनकी आम बरक़ात दुनिया में फैलें और मोहब्बत इलाही और हमदर्दी बंदगान खुदा का पाक चश्मा हर एक दिल से निकल कर और एक जगह इकट्ठा होकर एक दरिया की सूरत में बहता हुआ नज़र आए। इसी इश्तिहार में आपने हिदायत फरमाई कि बैत करने वाले अहबाब 20 मार्च के बाद लुधियाना पहुंच जाएं। इस इश्तिहार के शाया होने के बाद कसीर तादाद में आपके पैरोकार और सईद फितरत लोग लुधियाना शहर पहुँचे और यहीं पर ही मौरख़ा 20 रजब सन तेरह सौ छः हिजरी बमुताबिक तेईस मार्च सन अट्ठारह सौ नवासी ईस्वी को हज़रत सूफ़ी अहमद जान साहिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के मकान वाक़ मोहल्ला जदीद में हज़रत अक़दस अलैहिस्सलाम।
बैत लेने के लिए मकान की एक कच्ची कोठड़ी में, जो बाद में Darul bait के मुक़द्दस नाम से मौसूम हुई, बैठ गए और दरवाज़े पर हाफिज़ हामिद अली साहिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मुकर्रर कर दिया। उन्हें हिदायत दी कि जिसे मैं कहता जाऊं उसे कमरा में बुलाते जाओ। चुनाचे आपने सबसे पहले हज़रत मौलाना नूरुद्दीन साहिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बुलवाया। हज़रत अक़दस अलैहिस्सलाम ने मौलाना का हाथ कलाई पर से ज़ोर के साथ पकड़ा और बड़ी लंबी बैत ली। उस वक्त बैत के अल्फाज ये थे, आज मैं अहमद के हाथ पर अपने तमाम गुनाहों और ख़राब आदतों से तौबा करता हूँ जिनमें मैं मुब्तला था, और सच्चे दिल और पक्के इरादा से अहद करता हूँ कि जहाँ तक मेरी ताकत और समझ है अपनी उम्र के आखिरी दिन तक तमाम गुनाहों से बचता रहूँगा और दीन को दुनिया के आरामों और नफ्स के लज्जात पर मुकद्दम रखूँगा और बारह जनवरी के दस शर्तों पर हत्तल वुसा कारबंद रहूँगा और अब भी अपने गुज़श्ता गुनाहों की खुदा ताला से माफ़ी चाहता हूँ। अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ले ज़म्बिन व अतूबु इलैह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। रब्बी इन्नी ज़लमतु नफ्सी व अतरफ़तु बिज़म्बी फ़ग़फ़िर ली ज़ुनूबी फ़इन्नहु ला यग़फ़िरुज़ ज़ुनूबा इल्ला अंता। इसी तरह पर पहले दिन बारी बारी चालीस अफराद ने आपके दस्ते मुबारक पर बैत की और इस तरह जमात अहमदिया मुस्लिमा की बुनियाद डाली गई। मौका पर बैत के तारीख़ी रिकॉर्ड के लिए एक रजिस्टर तैयार हुआ जिसकी पेशानी पर यह लिखा गया, बैत तौबा बराए हुसूल तकवा व तहारत। हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ludhiana में अठारह अप्रैल सन अठारह सौ नवासी ईस्वी तक मुकीम रहे। इब्तदा मोहल्ला जदीद में, फिर मोहल्ला इकबालगंज में, ताहम बैत का सिलसिला बदस्तूर जारी रहा। पहले बैत अकेले अकेले होती रही, फिर खुतूत के ज़रिया से, फिर मजमा आम में। हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का अक्सर ये दस्तूर था कि बैत करने वालों को नसाहे फरमाते थे। इस जमात में दाखिल होकर अव्वल ज़िंदगी में तग़य्युर करना चाहिए कि खुदा पर ईमान सच्चा हो, और वो हर मुसीबत में काम आए। फिर इस काम के अहकाम को नज़र खिफ़त से ना देखा जाए, बल्कि एक एक हुक्म की ताज़ीम की जाए और अमलन इस ताज़ीम का सबूत दिया जाए। नीज़ फरमाया, निरा बैत का इकरार कोई शय नहीं, दुआ करो और सुस्ती हरगिज़ न करो। जो तालीम तुमको दी जाती है उसके मुवाफ़िक अपने आप को बनाओ। फिर ये ये चंद रोज़ा ज़िंदगी है, एक दिन आना है कि ना हम होंगे और ना तुम।